हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to plant Caregiver. इस लिस्ट में पहला प्लांट है gaillardia. इनके फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये सीड बनाते हैं। ये इस प्लांट के सीड हैं। एक ही प्लांट पर हमें काफ़ी ज़्यादा सीड मिल जाते हैं। इनके सीड को जब भी हार्वेस्ट करें थोड़ा सा ध्यान रखें, इनके सीड में कांटे भी होते हैं। इसके सीड मैं रोड साइड से ही लेकर आया था। ये प्लांट मेरे पास काफ़ी सारे कलर में है। इस लिस्ट में दूसरा प्लांट है cosmos. इनके भी फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। ये भी फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद सीड बनाते हैं। इसके अलावा आप इस प्लांट को कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। कटिंग का भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। ये इस प्लांट के सीड हैं। देख सकते हैं एक ही फ्लावर से हमें काफ़ी ज़्यादा सीड मिल जाते हैं। इस प्लांट को भी आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। इस इस लिस्ट में तीसरा प्लांट है मैक्सिकन पिटूनिया। इनके भी फ्लावर तीन कलर में आते हैं। इस प्लांट को भी आप कटिंग से बहुत ही ईजिली ग्रो कर सकते हैं। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट थर्टी से फोर्टी रुपीज़ में नर्सरी में मिल जाता है। इस लिस्ट में अगले प्लांट है बल्बस प्लांट और बल्ब प्लांट में सबसे पहले है spider lily, दूसरा है amaryllis lily. ये सभी बल्बस प्लांट बहुत ही तेज़ी से डिवाइड होने वाले प्लांट होते हैं। अगर आप इनका एक बल्ब लेकर आते हैं तो एक साल के अंदर ही ये डिवाइड होकर तीन से चार हो जाते हैं। ये है rain lily. ये भी बल्ब से ग्रो होने वाला प्लांट होता है और बहुत ही तेज़ी से डिवाइड होने वाला प्लांट होता है। ये प्लांट आपको नर्सरी में थर्टी से फोर्टी रुपीज़ में मिल जाते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है canna lily. ये भी ट्यूबर से ग्रो होता है और बहुत ही तेज़ी से डिवाइड होने वाला प्लांट होता है। अगर आप इसका एक प्लांट लेकर आते हैं तो तीन से चार मंथ में ये पूरे पॉट को कवर कर लेता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है साइप्रस वाइन। ये भी बहुत ही तेज़ी से डिवाइड होने वाला प्लांट होता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये सीड बनाता है। इनके सीड जिस भी पॉट में गिर जाते हैं ये खुद ब खुद ग्रो हो जाते हैं। इसे हर साल हमें ग्रो नहीं करना पड़ता है। एक साल आप इसे ग्रो कर लीजिए, नेक्स्ट सीज़न में ये खुद ब खुद ग्रो हो जाता है। इनके भी फ्लावर तीन से चार कलर में आते हैं और ये इनके सीड हैं। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ही ये सीड बनाता है। ये ही सीड जिस भी पॉट में गिरते हैं प्लांट ग्रो हो जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है टिकोमा। ये भी बहुत ही ईजिली ग्रो होने वाला प्लांट होता है। इसे आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये सीड भी बनाता है। उससे ये प्लांट बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। मेरा ये प्लांट सीड से ही ग्रो हुआ प्लांट है और सीड से ग्रो हुए प्लांट में एक साल के अंदर ही फ्लावरिंग भी आना स्टार्ट कर देता है। ये इस प्लांट के सीड हैं। ये सीड जिस भी पॉट में गिरते हैं ये प्लांट ग्रो हो जाता है।
इस लिस्ट में अगला प्लांट है purslane एंड portulaca. ये समर का बेस्ट फ्लावरिंग प्लांट होता है। हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है और बहुत ही ईजिली ग्रो होने वाला प्लांट होता है। इनके फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। फ्लावर देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। ये प्लांट आपको नर्सरी में बीस रुपए में ईजिली मिल जाते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है विनका का प्लांट। ये देसी विनका है और देसी विनका बहुत ही हार्डी होता है, लगभग पूरे साल ब्लूमिंग करने वाला होता है। इसे ग्रो करना भी काफ़ी इजी होता है, आप इसे कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये भी सीड बनाता है। देख सकते हैं मेरे जिस भी पॉट में इसके सीड गिरते हैं प्लांट ग्रो हो जाते हैं। देख सकते हैं इस एक ही पॉट में पाँच से छः प्लांट लगे हुए हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है harshingar. ये भी बहुत ही ईजिली ग्रो होने वाला प्लांट होता है। ये प्लांट मेरा सीड से ग्रो हुआ ही प्लांट है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये प्लांट भी सीड बनाता है। इसके भी सीड जिस भी पॉट में गिरते हैं ये प्लांट खुद ब खुद ग्रो हो जाता है। इसके सीड मैं रोड साइड से लेकर आया था। हमारे यहाँ harshingar के प्लांट रोड साइड पर काफ़ी लगे हुए होते हैं। अगर आप चाहें तो इसका प्लांट भी ला सकते हैं। जिस भी रोड साइड में आपको ये प्लांट दिखे आप उस प्लांट के नीचे चेक करिएगा, काफ़ी सारे बेबी प्लांट लगे हुए होते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है फोर ओ क्लॉक। ये भी बहुत ही ईजिली ग्रो होने वाला प्लांट होता है। काफ़ी सारे कलर में आते हैं। मेरे गार्डन में ये दो कलर में है, लेकिन कभी कभार मिक्स होकर तीन से चार कलर भी बन जाते हैं। ये इस प्लांट के सीड हैं। इनके भी सीड जिस भी पॉट में गिरते हैं ये प्लांट खुद ब खुद ग्रो हो जाता है और थोड़े दिन बाद फ्लावरिंग भी करना स्टार्ट कर देता है। ये भी ट्यूबर से ग्रो होने वाला प्लांट होता है। देख सकते हैं प्लांट भी देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। इनके फ्लावर शाम को खिलते हैं, इसीलिए इसे फोर ओ क्लॉक कहते हैं। इस इस प्लांट को भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, लेकिन कटिंग आप जब भी लें थोड़ी मोटी लें। इस लिस्ट में अगला प्लांट है sun flower. ये भी समर का खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये भी सीड बनाता है। ये सिंगल पेटल और मल्टी पेटल में भी आते हैं। देख सकते हैं फ्लावर देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है मॉर्निंग ग्लोरी। मॉर्निंग ग्लोरी भी काफ़ी सारी वेराइटीज़ और कलर में आते हैं। इनके फ्लावर मॉर्निंग में खिलते हैं, इसीलिए इसे मॉर्निंग ग्लोरी कहते हैं। ये भी सीड से बहुत ही ईजिली ग्रो होने वाला प्लांट होता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये प्लांट भी सीड बनाता है।
इस लिस्ट में अगला प्लांट है aprajit. ये भी बहुत ही ईजिली ग्रो होने वाला प्लांट होता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये प्लांट भी सीड बनाता है और इसके भी सीड जिस भी पॉट में गिर जाते हैं, प्लांट खुद ब खुद ग्रो हो जाता है। मेरे भी काफ़ी सारे पॉट में इनके प्लांट लगे हुए हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है kaner का प्लांट। देख सकते हैं फ्लावर देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। मेरे गार्डन में ये में भी ये तीन कलर में है। फ़िलहाल तो एक ही प्लांट पर फ्लावरिंग हो रही है। इसे भी आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। कटिंग का रिजल्ट बारिश में अच्छा देखने को मिलता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद सीड भी बनाता है। इसके भी सीड जिस भी पॉट में गिरते हैं, ये प्लांट खुद ब खुद ग्रो हो जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है जीनिया। देख सकते हैं फ्लावर काफ़ी सारे कलर में आते हैं। फ्लावर देखने में सुंदर लगते हैं। इस प्लांट को भी आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये भी प्लांट सीड बनाता है। इसके प्लांट नर्सरी में 20 से 30 रुपए में ईजिली मिल जाते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है कचनार। ये प्लांट भी सीड से ईजिली ग्रो हो जाता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद सीड बनता है। इसके भी सीड मैं रोड साइड से ही लेकर आया था। मेरे गार्डन में भी एक कचनार का प्लांट लगा हुआ है। फ़िलहाल अभी काफ़ी छोटा है। इस लिस्ट में आखिरी प्लांट है champa. champa की कोई भी वैरायटी हो, वो कटिंग से बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाती है। champa प्लांट को आप इस टाइम भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि कभी कभार हम लोग बारिश में ग्रो करते हैं तो बारिश में ओवर वाटरिंग की वजह से कटिंग गल भी जाती है, लेकिन इस टाइम इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो ये थे कुछ प्लांट जो कि बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाते हैं, चाहे वो कचनार हो, harshingar हो, टिकोमा हो। ऐसे प्लांट को सीड से ग्रो करना बहुत ही ईजी होता है। और तो और ये प्लांट फ्लावरिंग भी लगभग एक साल में स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि ऐसे प्लांट मैंने बीज से ही ग्रो किए हैं और मेरे सभी प्लांट पर लगभग एक साल में फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई थी। सो I hope कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।